इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Acemiz-S tablet एक संयोजन दवा है जिसका उपयोग मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों के दर्द और ऑपरेशन के बाद के दर्द जैसी विभिन्न स्थितियों में दर्द और सूजन से राहत दिलाने के लिए किया जाता है। इस प्रकार यह रूमेटॉइड गठिया, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलिटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन को प्रभावी ढंग से कम करता है। Acemiz-S tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। पेट को बचाने के लिए भोजन या दूध के साथ लेना चाहिए। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावकारिता बढ़ जाती है। जब तक आपका डॉक्टर आपको बताता है कि रोकना सुरक्षित नहीं है, तब तक दवा को नियमित रूप से ले जाना महत्वपूर्ण है। मतली, उल्टी, पेट दर्द, अपच, नाराजगी, भूख न लगना और दस्त कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं। अगर आप इस दवा को दीर्घकालिक उपचार के लिए ले रहे हैं तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किडनी फंक्शन, लिवर फंक्शन और रक्त के घटकों की निगरानी कर सकता है। दीर्घकालिक उपयोग से पेट में रक्तस्राव और किडनी की समस्याएं जैसी गंभीर जटिलताएं हो सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को acemiz-S tablet लेने की सलाह नहीं दी जाती। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।